यहाँ पे अब दो तिन बाते समझनी पड़ेंगी क्योंकि लगबग हर व्यक्ति ही अपनी समय सिमा के अनुसार पूजा, पाठ, अराधना, साधना जब तब प्रार्थना आदी करता है और लगबग हर व्यक्ति के जीवन में ही कोई ना कोई परेशानी, कठनाई, दुख, संताप, पीड़ाएं, व्याधियां आदी हैं तो अब प्रशन यह है कि जब पूजा, पाठ, प्राथना, आदी, धार्मिक और अध्यात्मिक क्रिया कलाप किये जाते हैं उसके बाद भी हम इतना दुख, कठनाई और पीड़ाएं क्यों जहिलते हैं तो सबसे पहली बात, जब तक सुख की इच्छा करेंगे, तब तक सुख की प्राप्ती नहीं हो सकती क्योंकि यदि पूजा पाठ प्रातना आदी अभ्यास करते समय आपके मन में कुछ पाने की इच्छा है तो उस समय आपका सारा ध्यान इसी चीज़ में हैं कि हम इस चीज़ के लिए पूजा पाठ कर रहे हैं वहाँ पे नियम लागू हो गया है पूजा पाठ इसलिए कि जा रहा है क्योंकि हमें इस चीज़ को पाना है और जब ये चीज़ मिल जाएगी तो अक्सर लोगों को चीज़ मिल जाने के बाद पूजा पाठ आदी सब चीज़ motion छोड़ देते हैं क्योंकि उन्होंने एक दाइरे में बांदिया था और जब तक कुछ पाने की इच्छा है तब तक आपका सारा दिहान उस इच्छा में ही लगा हुआ है जो कि आपके साधना में पूजा पार्ट प्राथना आदी में लगा होना चाहिए था दूसरी बात पूजा पार्ट प्रार्थना कर ये नहीं है कि आपके वल report गरन्त को रोजपढ़ते रहें किसी चालिसा को, आर्थी को, चुपाई को, गरन्त को, श्लोको को इनको रोज दोहराते रहें या रोज माला फेडते रहें इह कुछ भी होने वाला नहीं है क्योंकि य यदि एक मशीन बना दी जाए, पुतला बना दिया जाए, उसके हाथ में माला दे दी जाए, तो बिजली का बटन दबाते ही, वह माला फेरना आरम कर देगा, जिस प्रकार से हम करते हैं, क्योंकि भक्ति के साथ कर्म करना बहुत जरूरी है भक्ति अधुरी है बिना कर्म के तो भक्ति के साथ कर्म करना भी बहुत जरूरी है केवल पूजा पाठ भक्ति या भक्ति योग का केवल ये अर्थ नहीं है के रोज आप एक गरंथ को पकड़ के बैठ जाएं और उसी को धोराते रहें भक्ति का अर्थ ये है कि जो भी आप पूजा पाठ साधना क्रियाए भक्ति प्रातना समर्पन कर रहे हैं उससे जो आपको सिक्षा प्राप्त हो रही है जो गरंथों में सिक्षा दी गई है प्राप्त को बैठ के पकड़ के बैठ जाएं रोज उसको धोराते रहें तो ऐसा करने से कुछ भी प्राप्त होने वाला नहीं है भक्ति अधूरी है बिना करम के तो भक्ति के साथ करम करना भी बहुत जरूरी है जो भी धार्मी गरंतों में अध्यात्मी गरंतों में मार्ग दर्शन दिया जाता है उसके उपर चलने के बाद ही कुछ प्राप हो सकता है कुछ श्विशेश कारणों के चलते इस चैनल का नाम और लोगो हमें बदलना पड़ा है और इसके स्थान पर एक नया चैनल बनाना पड़ा है उस चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है वहां से चैनल का लिंक प्राप्त करके आप नए चैनल के साथ जु स्वास्थे धर्म सनातन संस्कृति आधी से संबंधित नया वीडियो प्राप्त हो सके उस चैनल पे योग योग अभ्यास के छोटे छोटे अभ्यासों पे पूरे विस्तार से हम चर्चा कर रहे हैं